Hey everyone, go line ke series में आपका again welcome है. ласт group somaki's के सीरीस में आपका again welcome है. आज हम लों देखेंगे variable की उपछाल की उपर και आक्चिस भी गोलाइज में वेरियेवल्स क्या होते हैं. यह वेरी वल्स कुछ यहार सिंपल सिंपल अकर हुमारे पास कोई डीटा है उस डीटा कके लिए हम लोग कِ जह हमारा पुराना कोड है माई यूटिल फोल्डर उसको एडिटी से रहने जाते हैं ठीक है गो डॉट मॉड क्यू बना था ये भी हमने देखा था में फंसन में काम करेंगे यह हमने बाहर से एक पैकेज इंस्टॉल किया था इसके लिए ठीक है अब गो लैंग्वेज में इतना अच्छा है इसका compiler है यतना अच्छा तरह से वर्क करता है जैसे कि माई यूटील जो हमने यहां पर इंपोर्ट कर रखा है तो अब जहीं से यूज भी किया है लेट सबसे अगर इस लाइन को हटा देते है ठीक है जैसे हम इसको हटाते है और इस फाइल को जैसे ही सेफ करे लइन आटकिक इस लाइन आए इंहीं है तो शॉट है, मैं इस लाइन को भी यहाँ पर हटा जी आँ हूँ अगर अब मैं simple simple आपको यहाँ पे save left & Jahres and run करके दिखा ओं go run start to main.go तो यहाँ आपको भी तौन हो गया अम मेरा next target क्या है , तो मैं भीrint yeah अब जान एक अब जैसे अमें पर प्रेंज लिखा प्रेंद है своं और रहे ख्रीटी को चोहार सबढंगक्द investigators प्रेंद कर टेसे को प्रेंदःते तो प्रेंद इलिए स्मय कर दिढ़ अब जाइसे semicolon डाल दिया, क्या इसका need है, अब again, यहाँ पर compiler बहुत smart है, हमने semicolon, let's suppose, यहाँ भी डाल दिया, ठीक है, लेकिन जैसे ही, इस file को हम लोग safe करेंगे, यह semicolon automating अटा देखा, देखना है, command plus save, enter करना हूँ, enter, save किया, semicolon automatic, खुद पर खुद रिमूफ कर दिया, मतलब कि compiler अपना हमें काफी enough smart है, वो देख लेता है, कि अकर semicolon का need है तो रखो, नहीं need है तो रिमूब, अगर अब मैं इसको run करना हूँ, तो यहाँ पर prints, मेरा नाम, print होगा, यह, prints प्रेंट हुआ, सेम इसी तरह, अगर आपको मन किया, कि आप कोई string नहीं रखना है, जैसे कि बेरा बढ़ है, कि मैंने लिखा var and version, ठीक है, वर्जर और फिर मैं डारेक्ट लेग दिया, 1.0, that's it, ठीक है, मैंने फिरे semicolon लगा दिया, क्योंकि मैं C++, JavaScript, अगर आप लगाते हो, फिर ठीक है, नहीं लगाते हो, तो फिर भी ठीक है, add-hawk compiler, उस चीज़ को delete करने वाला है, ठीक है, version मैंने लिखा, अब मुझे version print कराना है, ठीक है, तो इस बर बोलोगी, भाईया, आपने यहाप इस ट्रिंग लिखा, है, वो पक्का हो गया, कि इस ट्रिंग करा कहीं होगा, लेकिन version case में क्या हुआ, मैंने version case में directly लिखा, where version is equal to 1.0, यह भी मैंने लिख देता हूँ, version latest, ठीक है, मैंने यहाप एक इस ट्रिंग डेटा इस्टोर किया, तो compile time में वर्जन वैरियेबल, यह समझ जाएगा, कि मेरे अंदर जो डेटा इस्टोर हुआ है, वो इस्ट्रिंग दराखा हुआ है, go का compiler literally काफी smart है, हमें बहुत कुछ detail देने की जर्वत नहीं है, मतलब इस case में हमने specific ही कर दिया, कि जो भी data तुमारे पास आएगा, अब मैंने यहाँ पर प्रिंट किया version, तो let's suppose मैंने इसको run किया, तो इस थी, यहाँ पर लेटेस्ट प्रिंट हो गया, let's suppose अगर हम यहाँ पर नेम के जगा इस्ट्रिंग दे दिया, अगर let's suppose हम यहाँ पर 81 दे देते, तो क्या error यह काफ करता है, नहीं, यहाँ पर error आगया, error क्यों आया, cannot use 89, untyped int constant, as a string value in variable declaration, मतलब कि हमने declare करते वक्त, यह जो नेम हमने declare किया है, उस वे वक्त हमने बता दिया, कि वो string तरह का data store करेगा, फिर भी हम जान मुझ कर, 89 store करने का चाहरे है, जो कि 80 write एक तरह का integral data है, इसलिए यह error है, लेकि यह एकर string होता, तो यह perfectly work करता, लेकि इस case पर आप एशु नहीं होगा, क्यों, क्योंकि यह compile time पर ही decide करेगा, कि version actually में क्या है, ठीक है, मैंने यहाँ पर return किया, इंटर, ठीक है, 76 print हो गया, यहाँ यहाँ तो कोई दिक्रत नहीं होगा, अब मुझे मन कर रहा है कि integral data रखने का, तो simple से मन मैं रख दिया, let's suppose मुझे चाहिए money, in my bank account, ठीक है, मैंने यहाँ पर दे दिया integer, int, basically int, ठीक है, तो int is equal to, let's suppose, मेरे वार में 67,000 रुपीज है, ठीक है, अगर आप मैं इसको print करना चाहूँ, तो print, print talent, money, अब मैं इसको अगर यहाँ पर save करूँ, command plus save, एब मैं यहाँ पर run करूँ, तो see, 67,000 print हो गया, क्या यहाँ यहाँ पर int लिखना जरूरी है, नहीं, जरूरी नहीं है, हम चाहिए तो लिख सकने variable money या पर currency लिख दो, ठीक है, currency and that's it, अब मैं लाल दिया है, यहाँ पर let's suppose कुछ भी random number डाल दिया, ठीक है, let's suppose अगर हम लोग currency को print करें, तो firm.print talent, ठीक है, अब मैं लिख दिया कि currency is, sorry, currency is nothing, and okay, को लोग बाहर आने, currency, that's it, अगर हम मैं इसको यहाँ पर run करो, तो आपको simple simple दिख जाएगा, currency is 13489, that's it, ठीक है, same उसी तरह, आपको decimal value रखना है, यहाँ पर दिया 67.5380, ठीक है, तो यहाँ पर error रहाएगा, क्यों, because cannot use 6700.80, because यह float type का data है, ठीक है, ठीक है, तो हम लोग float type का data के लिए कैसा रख सकते है, variable dimension is what we can say, float, ठीक है, तो float 32 bit या 64 bit, तो लेकिए 64 bit, लेकिए 64 लेकिए चलते हैं, safe side के लिए, मैं लिग दिख दिए 67, 87.12, अगर मैं इसे यहाँ पर print करू, तो firm.print talent, dimension, that's it, अगर मैं इसे को run करू, तब को यहाँ पर dimension भी print होते वे दिखेगा, ओक है, यहाँ पर error आगी है, क्यों हमने यहाँ पर fix नहीं किया, तो लेट सपर इसको fix कर देते हैं, and that's it, इसको run कर दें, 87.12, ठीक है, यह मैं लोग boolean के भी कर सकते हैं, boolean let's suppose decided, अगर मैं इसको यहाँ पर print करूं तो फर्म्ट डॉट प्रेंट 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 का पी बड़ा होगा ध्यान अगर यहाँ पर capital क्यों लिख रहे हैं, आपको यह भी समझ में आ जाएगा decided, अगर मैं इसको यहाँ पर print करूं तो simply print हो जाएगा false, देखो data type mention करते हैं, थोड़ा सा यहाँ पर यह strongly coupled हो जाता है अपने data के values कि वह data किस तरह का store होने वाला है उस variable में आपका मार्जी आपने भी सकते हैं, जैसे कि मैं randomly लिख रहा हूँ variable what we can say person person is equal to what I say person is equal to prince अगरवाग, अब मैं यहाँ पर print कर रहा हूँ तो person, that's it, अगर मैं यहाँ पर run करूं तो simple से मैं यहाँ पर run हो जाएगा print से करवाग, अब बोलों कि यह semi-colon क्यों नहीं होटा, विकास मैंने save नहीं किया था, अगर मैं save करूं को तो हट जाएगा, ठीक है, because save करने से क्या होता है, कि file compile होता है, कि actually मैं जितना भी syntax लिखा गया, वो सब सही है कि नहीं, person का मैं से लिखता हूँ 23, ठीक है, अगर मैं फिर से run करूं तो यहाँ पर 23 प्रिंट होगा, तो point is that, आप यह formula भी रख सकते हो, अगर आप store नहीं हो कि जो variable है, वो किस तरग data इस्टोर करने वाला है, अब देखो, आपकी मर्जी आप constant भी इस्तिमाल कर सकते है, यहाँ लिख दिया constant, यहाँ तो variable है, constant that suppose data या pi is equal to what I say 67.12, ठीक है, constant का क्या मतलब है, constant मतलब कि यह data भी चेंज नहीं होगा, यहाँ पर क्या, constant is unused, मैंने क्या क्या, firm.println and मैंने लिख दिया pi, ठीक है, that's it, अब मैं इसको आप प्रिंट करता हूँ, तो run करते है, 67.12, ठीक है, यह constant, अगर आप लेट्स मुचाओ कि बाद में pi का value चेंज करन constant, एक बाद लेट्र कर दिया, ठीक है, लेकिन इस केस में लोग चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर क्या, decided is equal to कर दिया true, यहाँ पर कोई भी इश्यो नहीं है, अब देखो, decided यहाँ पर as a true print होगा, अच्छा, कहाँ पर error है, अच्छा, मैंने यहाँ यहाँ पर change नहीं किया, इस किसी भी language में, आप जो भी language जानते हों को हर language में इस तरह के personality हमारे पास रहता ही रहता है, ठीक है, एक बहुत अच्छा sorthead है, अगर मैं इस सब को omit करूँ या comment करूँ चोड़ मैं फिलाल के रहे comment कर देता हूँ, ठीक है, एक तरह से आप लोग और variable बना सकते हैं, जिसमें talent and person, that's it, तो मतलब कि यह काफी अच्छा sorthead है, अगर मैं आप यहां पे clear करूँ, clear and run करूँ, तो simple simple बस 123 print होगा, ठीक है, मतलब कि यह क्या किया, यह directly 123 को एक person नाम के variable में assign कर दिया, और person नाम के variable create कर दिया, let's suppose 123 ना बोल के मुझे लगना था prince Agarwal, ठीक है, अब मैं यहां अगर इसको यहां पे फिर से run करूँ, तो अब क्या print होगा, prince Agarwal, इस तरह कि sort it हम लोग तब यूज करते हैं, जब directly हम लोगो किसी function से data मिल रहा होता है, और हमें पता होता है, कि उसको किसी variable में assign करना है, तो हम simple simple variable का नाम लिखते है, colon or is equal to, यह एक notation है, उसको लगाते है and simple simple, जो भी value assign करना रहता है, उसको assign कर देते हैं, और हमारा variable create हो जाता है, यह काफी अच्छा तरीका है, और काफी popular तरीका है, और golight में, most of the golight developer इसको यूज करते हैं, तो प्लीज आगे साब इसका ध्यान में रखना, यह cover कर लिया, यह भी cover कर लिया, यह भी cover कर लिया, आप सुचों कि बहुत रश्र में हम लोग आगे बड़े, ऐसा नहीं कर रहेंगे, ठीक है, इससे मैंने क्या है variable बनाया, public, ठीक है, तो public variable मैंने बनाया, और यहाँ पे, let's suppose मैंने डाल दिया, यहाँ पे, data is important, ठीक है, मैंने यहाँ लिख लिख रहे, data is important, ठीक है, मैंने य बनाया, private, private में variable क्या बनाया, data is private, मैंने यहाँ पे यह चीज बनाया, ठीक है, अब एक चीज यहाँ पर आप एक चीज समझो, कि अगर आपको कोई भी variable, कोई भी चीज, अगर आपको दूसरे या फाइल पर directly use करना है, या export करना है, तो आपको उसका नाम capital से लिखना पड ठीक, ठीक है, and second में क्या किया, from the dot print talent, and it's private, अगर मैं इसको run करके दिखा हूँ, तो simple simple जो चीज रन हो नहीं, वो run हो जाएगा, यार, बस अंतर इतना सा है, अगर आपने कोई भी variable in slice किया है, capital से, ठीक है, तो वो अब directly इसको export कर सकते हो, दूसरे जगह पे, दूसरे packages में दूसरे files में इसको use कर सकते हो, लेकिन अगर आपने कोई भी variable in slice किया small letter से, small, तो आप उस variable को बस उसी file के अंदर access कर सकते हो, बाहर में access नहीं कर सकते हो, बस यही सेम चीज में लिखा है है, एगर मैंने public variable बनाया है, public variable मतलब कि हम चाह रहे हैं कि उसको बाहर से access करें, तो आपको उसका नाम smaller रखना पड़ेगा, that's fine, यह काफी important tips है, आपको हो सकता है, थोड़ा भी हलके में लगे कि क्या है, capital और इस बहुत से फरक पड़े जाएगा, this is the way go language is working, same चीज function के लिए आप लिख होती है, मैंने public function मनाया है, मतलब कि मैंने function का नाम P capital रखा है, मैंने यहां पर दूसरा function मनाया है, private function जिसका मैंने name रखा है, उसका starting में small रखा है, दो फरक working में कुछ भी नहीं पड़ेगा, बस बात इतना सा है, कि आप इस function को बाहर किसी दूसरे packages से भी भी use कर सकते हो, इस function आप एक्सपोर्ट कर सकते हो, यह function बस एक single package के इंदर use होगा, that's बस अदर इतना सा है, और यह काफी अच्छा तरीका है, पता लगाने का, कि हम लोग किसी package में जो function मनाया है, कौन से function को बाहर export करना चाहरे है, और किस function को नहीं करना चाहरे है, थोड़ दर पहले मैं बताया था कि print Allen में, जो हम यहां पे print Allen लिखते है, उसका P capital Q है, because print Allen एक function है, जो कही है किस firmed package में लिखा हुआ है, तो इस function को मने दूसरे packages में use करना चाहरे है, अभी हम किस package में? main package में, ठीक है, तो दूसरे packages में use करना चाहरे है, यह हो सकता है, my utility के अंदर use करना चाहरे है, ठीक है, firmed.print Allen तो यह प्रेंट टैलिन जो फंट पैकेज का पार्ट है हम चाहा रहे थे कि उप्रेंट को दूसरे दूसरे पैकेज़ में लोग यूज कर सकें तो यह छोड़ी-छोड़ी इंटर कनेक्टिविटी है जब अब थोड़ा सोचो का लागवज के डेफ्ट में कि कैसे क्या सिंटे आज के लिए रखते हैं अब ठोड़े वैरियेबल से प्राक्टिस करो और भी चीजे की वैरियेबल में क्या हम लोग एक्स्ट्रोर कर सकते हैं तो आज के लिए इतना वीडियो चे लगा तो प्लीज यार कमेट करके बताना तब तक लिए मिलते हैं और आ झाल, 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 झाल.